नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम जो है बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड को लेकर के बात करने वाले हैं। तो देखिए, एक पूरी सीरीज़ जो है हम चलाएंगे बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड को लेकर के, जिसमें कि एक एक इन्फॉर्मेशन आपको बताएंगे। आपको एलिजिबिलिटी से लेकर के एप्लीकेशन प्रोसेस तक का सारा डिटेल्स आगे आने वाले वीडियोज़ में जो है बताएंगे हम। तो आपको जो है हमारे साथ जो है बने रहना है ClickToday यूट्यूब चैनल पे। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए और आपके जितने भी डाउट्स होंगे वो क्लियर हो जाएंगे हमारे इस सीरीज़ से, जिससे कि आप जो है अपने जितने भी डाउट्स है उसको क्लियर कर पाएँ बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के रिगार्डिंग। तो चलिए आगे हम बढ़ते हैं। सबसे पहले हम बढ़ते हैं कंटेंट के ऊपर कि आज के इस वीडियो में हम कौन से कौन से कंटेंट के ऊपर जो है डिस्कशन करेंगे। तो बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड जो स्कीम जो बिहार गवर्नमेंट की तरफ से चलाया जाता है, ये सबसे पहले आपका जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, बेनिफिट्स आपको कौन से कौन से मिलने वाले हैं, डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड कौन से कौन से होंगे, how to apply, list of college और लिस्ट ऑफ इंस्टीट्यूशंस के बारे में भी हम जानने वाले हैं। तो देखिए, Bihar student credit card scheme आपको जो एक education loan प्रोवाइड कराता है, जिसके तहत जो है आप अपना यूजी व पीजी का कोर्स जो है कर सकते हैं बिहार व बिहार के बाहर के कॉलेजेस से। इसके लिए आपको सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जान लेना होगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेकर के। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है कि छात्र बिहार का रहने वाला होना चाहिए या छात्रा जो भी रहेंगी वो, वो बिहार के ही निवासी होनी चाहिए। दूसरी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये है कि आप टेन प्लस जो टू है, यानी कि टेन प्लस टू जिसको हम बोलते हैं कि ट्वेल्थ, आप जो है ट्वेल्थ बिहार से ही पास किए होने चाहिए और बिहार के ही किसी स्कूल से जो है पास किए होने चाहिए, तभी जो है आपको इस योजना का लाभ मिल पाएगा। रही बात कि मान लीजिए आपने दसवीं बोर्ड की पढ़ाई जो है आप किसी दूसरे स्टेट से की हो और बारहवीं की पढ़ाई आप बिहार स्टेट में आकर के अगर की हो और बिहार की ही निवासी हो, तो आपको जो इस योजना का लाभ मिलेगा, चाहे लड़के हो चाहे वो लड़की हो, इस योजना का लाभ उनको दिया जाएगा। बशर्ते आपको ट्वेल्थ बिहार से किया हुआ होना चाहिए, तभी चार लाख तक का लोन आपको एजुकेशन वाला मिलेगा। इसके बाद अगर बात करें कि अगर आप ग्रेजुएशन पास आउट होते हैं कहीं बाहर से, लेकिन ट्वेल्थ आपका बिहार से है, फिर भी आपको इसका योजना का जो है लाभ मिलेगा, आपको लोन जो है चार लाख तक का मिलेगा। उसके बाद जो है आपको एज लिमिट भी यहाँ पे बताया गया है। यूजी के लिए जो आपका एज लिमिट है पच्चीस साल मैक्सिमम, यानी कि पच्चीस साल अगर आपका एज हो गया उसके बाद अगर आप ले रहे हैं यूज अंडर ग्रेजुएशन कोर्स के लिए तो आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। पच्चीस साल तक आपको जो है इस योजना का लाभ मिलेगा। उसके बाद आपको हम बता दें फॉर पीजी तीस साल तक मैक्सिमम आप एज में जो है एक बार इस लोन को ले सकते हैं और एक ही बार ये लोन आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। अगर आप यूजी में इस लोन का इस्तेमाल कर लेते हैं, इस योजना का लाभ अगर एक बार ले लेते हैं, फिर अगर आप रीपेमेंट करने का सोचेंगे कि पीजी में भी इस योजना का लाभ ले ले, तो ये नहीं हो पाएगा। ये केवल लाइफ में एक ही बार आपको जो है लोन प्रोवाइड कराएगी और उसका जो है आपको रीपेमेंट इंस्टॉलमेंट के बेसिस पे करना रहेगा या फिर वन टाइम पेमेंट भी आप कर सकते हैं।
तो ये आपको Admission लेने के बाद ही लोन जो है आपको प्रोवाइड होगा, यानी कि आपको किसी इंस्टीट्यूशन में पहले Admission लेना होगा, उसके बाद वहाँ से कुछ डॉक्यूमेंट रिसीव करने होंगे, कौन से कौन से डॉक्यूमेंट होंगे वो हम आपको बताएंगे। साथ ही आप जो है गवर्नमेंट कॉलेज में या फिर प्राइवेट कॉलेज में Admission लेंगे तो भी आप एलिजिबल है। गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज के लिए जो क्राइटेरिया है एलिजिबिलिटी वाली, वो है कि नैक ए प्लस होना चाहिए या फिर नैक से कोई ग्रेडेशन उनको मिला होना चाहिए, एनबीए की रैंकिंग होनी चाहिए या फिर जो है एनआईआरएफ रैंकिंग होनी चाहिए, ठीक है। तभी जो है आपके जो कॉलेज होंगे वो इसमें लिस्टेड होंगे, और अगर नहीं लिस्टेड होंगे तो आप अपने कॉलेज के डीन से या प्रिंसिपल से बात करके बोलेंगे कि हमें अपने कॉलेज को लिस्ट करवाना है बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड पे, तो वो लोग डीआरसीसी वगैरह से बात करते हैं तो फिर उनको जो लिस्ट कर दिया जाता है, उसका प्रोसेस अलग होता है। खैर हम लोग यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को देख रहे हैं। बेनिफिट्स की अगर हम बात करें कि आपको इस योजना के तहत जो क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेगा, बेनिफिट में जो आपको चार लाख तक का जो लोन मिलता है, यहाँ पे अप टू लिखा हुआ है। अप टू इसलिए लिखा गया है कि कुछ जो लोन सैंक्शन होते हैं वो चार लाख से कम के भी होते हैं। मान लीजिए आपका कोर्स का जो फीस है दो लाख साठ हज़ार ही है, तो आपको दो लाख साठ हज़ार ही जो है लोन सैंक्शन किया जाएगा। या फिर आपको लिविंग एक्सपेंस वगैरह अगर लेना है तो उस मान के चलिए दो लाख साठ हज़ार आपका कोर्स का फ़ीस है और चालीस हज़ार पचास हज़ार आपका मान लीजिए लिविंग एक्सपेंस है, चाहे कुछ भी है, तो वो आपको अलग से दिया जाता है। तो दो लाख साठ हज़ार कोर्स का आपको अलग मिलेगा और बाकी जो बचा हुआ एक्सपेंसेस है वो आपको अलग मिलेगा। इसके बाद जो है अगर हम बात करें इंटरेस्ट की, तो सिंपल इंटरेस्ट आपका लगता है सालाना लड़कों के लिए चार परसेंट, लड़कियों के लिए एक परसेंट तक का इंटरेस्ट लागू होता है। ये इंटरेस्ट कोर्स की ड्यूरेशन में लागू नहीं होता है, यानी कि जब तक कि आप जो है कोर्स करते रहेंगे, पढ़ाई करते रहेंगे, तब तक किसी भी प्रकार का आपके ऊपर जो है इंटरेस्ट चार्ज नहीं किया जाएगा। जैसे ही आपका पढ़ाई जो है ख़त्म होगा उसके एक साल तक आपको एक्सटेंशन दिया जाएगा, मौका दिया जाएगा, यानी कि अगले एक साल में आपको नौकरी ले लेना रहेगा। नौकरी मिलने के बाद जो है आपको इस लोन का जो है रीपेमेंट करना होगा इंस्टॉलमेंट के बेसिस पे। और अगर आपको नौकरी नहीं भी लगता है तो आपका इंटरेस्ट बनता रहेगा, लेकिन आपको रीपेमेंट नहीं अगर करना है उस टाइम पे, क्योंकि आपके पास पैसे अगर नहीं होंगे, तो आपको एक बोनाफाइड बनवा करके फिर से और एक स्टैम्प पेपर पे आपको जो अग्रीमेंट वगैरह पे जो है लिखवा करके कोर्ट से जमा करना होगा अपने डीआरसीसी में, तो वो आपको कुछ रिलीफ टाइमिंग देगी सिक्स मंथ का। और फिर सिक्स मंथ के बाद आपको जो है फिर से एक, एक और जो है नोटरी से आपको एफिडेविट वगैरह जो है मे बी देना पड़ सकता है। तो वो तो आगे की प्रोसेस है, वो हम आगे बात करेंगे। फ़िलहाल ये जो है हम जान लेते हैं कि चार लाख तक का आपको लोन मिलता है, जिसमें कि आपको पढ़ाई, साथ ही साथ आपका लिविंग, लैपटॉप, स्टेशनरी, ये सभी के एक्सपेंसेस आपको इसमें दिए जाते हैं। और मान लीजिए आपका कोर्स का ही फीस चार लाख है, तो फिर आपको चार लाख तक का लोन सिर्फ कोर्स के लिए मिलेगा, बाकी एक्सपेंसेस आपको खुद से बियर करने पड़ेंगे। चार लाख से ज़्यादा का लोन आपको बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के बेसिस पे नहीं मिल सकता है। अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया गया है, गूगल फॉर्म है, उस गूगल फॉर्म को आप लोग फिलअप करिए। साथ ही आपको बता दें कोई क्वेरीज है तो इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, ठीक है।
इसके बाद अगर बात करें डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड की तो आपका जो है टेंथ और ट्वेल्थ का जो रिज़ल्ट लगेगा। साथ ही अगर आप मान लीजिए ग्रेजुएशन के बाद जो है ये लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको लास्ट ईयर का पासिंग रिज़ल्ट जो कि लगाना रहेगा। टेंथ और ट्वेल्थ तो फिर भी लगेगा, आपका कंपलसरी है, वो आपको ओरिजिनल में वहाँ पे पेश करना होगा। साथ ही फ़ोटो कॉपी सभी का एक एक आपको अपने साथ रखना होगा। आधार और PAN card, applicant and co applicant applicant आप होंगे, को एप्लीकेंट आपके कोई भी गार्जियन हो सकते हैं, ब्लड रिलेशन से आपके पापा, मम्मी, भैया, दीदी, चाचा, चाची कोई भी हो सकते हैं। फिर बैंक पासबुक आपको जो है लगता है, बैंक पासबुक के ऊपर आपका फ्रंट पेज पे आपका फ़ोटो लगा होना चाहिए, साथ ही उसके ऊपर स्टैंप लगा होना चाहिए आपके और आपके को एप्लीकेंट के बैंक पासबुक के ऊपर। इसके बाद जो है बोनाफाइड सर्टिफिकेट जो कि आपको कॉलेज की तरफ से मिलता है। बोनाफाइड सर्टिफिकेट के लिए आप अपने कॉलेज से डिमांड करेंगे, उनको जो एप्लीकेशन लिख के रिक्वेस्ट करेंगे तो आपको बोनाफाइड सर्टिफिकेट देंगे। उसमें लिखा होता है कि here we are certified that this student taken admission in this course और समथिंग समथिंग, जो भी आपका डिटेल्स रहता है वो बोनाफाइड सर्टिफिकेट के ऊपर लिखा रहता है। इसके बाद आपको एक फ़ीस स्ट्रक्चर मिलता है कि आपको किस सेमेस्टर में, किस वर्ष में कितना कितना पैसा जो है लगने वाला है, किस किस चीज़ के लिए, वो सब कुछ जो है फ़ीस स्ट्रक्चर के ऊपर मेंशन रहता है। यही सेम फ़ीस स्ट्रक्चर अगर आप हॉस्टल लेते हैं तो हॉस्टल के लिए भी मिलेगा। तो मान लीजिए इन कैंपस अगर आप हॉस्टल ले रहे हैं तो आपको साथ ही में जो है दोनों का ही फ़ीस स्ट्रक्चर देना होगा, यानी कि हॉस्टल का भी देना होगा और कॉलेज का भी देना होगा। अगर आप इन कैंपस जो है अपना हॉस्टल नहीं ले रहे हैं तो केवल आप जो है कॉलेज का फ़ीस स्ट्रक्चर देंगे, बाकी जो है लिविंग एक्सपेंसेस आप अपने अकाउंट पे मंगाएंगे। इस केस में जो है होता क्या है कि अगर मान लीजिए इन कैंपस अगर आपने हॉस्टल ले लिया तो उसमें आपके जो है हॉस्टल वाले के अकाउंट पे ही डायरेक्ट पैसा जाएगा और कॉलेज वाले के अकाउंट पे ही डायरेक्ट पैसा जाएगा। तो कॉलेज वाला जो फ़ीस पेमेंट है वो डायरेक्ट कॉलेज को ही जाएगा हमेशा। लेकिन अगर हॉस्टल अगर आप इन कैंपस लेते हैं तो उस केस में भी हॉस्टल वाले के अकाउंट पे ही पैसा जाएगा। मान लीजिए अगर आप इन कैंपस हॉस्टल नहीं लेते हैं, आउटसाइड कहीं हॉस्टल चूज़ करते हैं, तो फिर वहाँ पे आपको आपके अकाउंट में जो है लिविंग एक्सपेंसेस जो है गवर्नमेंट भेजती है और उस लिविंग एक्सपेंसेस को आप जो है कहीं पे भी यूटिलाइज़ कर सकते हैं रहने के लिए, खाने के लिए, और आपको स्टेशनरी का भी जो है कुछ अमाउंट दिया जाता है। इसके बाद आपसे रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट मांगा जाता है, यानी कि बिहार राज्य के आप निवासी हैं, इसको आपको जो है सर्टिफाई करना होगा आवासीय प्रमाण पत्र लगाते हुए, जिसके थ्रू जो है आपका ये लोन जो है आगे पास ऑन हो पाए। तो ये सारे आपके डॉक्यूमेंट हो गए और ये आपका आखिरी जो डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड हमने बता दिया क्या क्या है। इसके बाद जो है हम अगला जो वीडियो बनाएंगे उस पार्ट में ये बताएंगे कि आपको और भी क्या-क्या डिटेल्स जो कि रजिस्ट्रेशन करने के दौरान अ, करना पड़ता है। और नीचे दिए गए फॉर्म को आप ज़रूर फिल करें, हमारे जो कंसल्टेंट होंगे वो आपसे संपर्क करेंगे, आपको इन्फॉर्मेशन बताएंगे। साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक हमारे वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाके योजना से जुड़े हुए और भी ज़्यादा जानकारियों को जान सकते हैं, पढ़ सकते हैं और देख सकते हैं। तो ये इन्फॉर्मेशन स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के रिगार्डिंग है। इससे ज़्यादा जानकारी के लिए हम अगला जो वीडियो बनाएंगे उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तो हमारे साथ जो है बने रहिए, तब तक के लिए हम चलते हैं। धन्यवाद। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत शुक्रिया।